तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछा गया है। Flash and thunder are produce simultaneously but thunder is heard a few seconds after the flash is seen by. तो जो यहाँ पे Flash है वो हमें यहाँ पे पहले दिखाई देता है और जो thunder है वो हमें यहाँ पे बाद में सुनाई देता है। जब यहाँ पे बिजली कड़कती है तो उसमें जो लाइट है वो हमें यहाँ पे पहले दिखाई देती है और जो यहाँ पे बिजली कड़कने की आवाज़ होती है वो हमें यहाँ पे बाद में सुनाई देती है। तो ऐसा यहाँ पे क्यों होता है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले जो यहाँ पे मेन डिफरेंस होगा दोनों के बीच में वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, स्पीड का डिफरेंस होगा। तो यहाँ पे जो स्पीड ऑफ तो जो यहाँ पे स्पीड ऑफ साउंड होती है इन एयर वो यहाँ पे काफ़ी कम होती है as compare to speed of light in air. तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, जो हमारे यहाँ पे स्पीड ऑफ साउंड होती है, speed of sound in air वो हमारे यहाँ पे कितनी होती है, 344 मीटर पर सेकेंड। कहीं कहीं पे यहाँ पे 343 भी लिखा रहता है, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, आप वहाँ पे वो भी लिख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ speed of light in air की, तो वो भी लिख लेते हैं, speed of speed of light in air. तो जहाँ पे लाइट की स्पीड होती है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। और ऐसे एग्जांपल हम यहाँ पे और भी जगह देख सकते हैं, जैसे कि अगर यहाँ पे कोई फायर क्रैकर चलाता है तो उसकी रोशनी हमें यहाँ पे पहले दिखाई देती है और जब उसकी आवाज़ है वो हमें यहाँ पे बाद में सुनाई देती है। तो एक एग्जांपल आप यहाँ पे फायर क्रैकर का भी ले सकते हैं। तो जो फायर क्रैकर है उसमें हम रॉकेट लेते हैं, तो रॉकेट जो हमारा है वो ऊपर जाता है और उसकी जो रोशनी है वो पहले दिखाई देती है जब वो बस्ट होता है, और उसके बाद जो उसकी साउंड है वो हमें यहाँ पे बाद में सुनाई देती है। और इस तरीके से यहाँ पे और भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, तो आप यहाँ पे दोनों की स्पीड का कंपैरिजन बता सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।